नमस्कार दोस्तों, Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। एम्स एग्ज़ाम जिस जो जो है 15 सितंबर को होने जा रहा है और फॉर्म जो है उसके अगस्त में रिलीज होने की जो है डेट जो है आना है। तो उस एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू में हम कुछ एमसीक्यू जो है एग्ज़ाम तक लगातार सॉल्व करने वाले हैं। उसी कड़ी के अंदर अगला वीडियो मैं लेके आया हूँ। ये एमसीक्यू जो है बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, कंसेप्चुअल बेस एमसीक्यूज है, जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा आपको फायदा करेंगे। तो AIIMS exam, Delhi exam specially officer, nursing officer MCQ solve with rationale. तो ये हम स्टार्ट कर, करते हैं। क्वेश्चन है high level of alpha fetoprotein is diagnostic of, है ना। अल्फा फीटोप्रोटीन का जो लेवल है उसका ज़्यादा होना किसके डायग्नोसिस में मदद करता है, किसकी डायग्नोस्टिक वैल्यू है। अल्फा फीटोप्रोटीन एक मार्कर वैल्यू है और ये बहुत सारी डिजीज को डायग्नोस करने में मदद करता है। क्या ऑप्शन है हम अगर उसको देखने जाएं, पहला है cirrhosis of liver, second one है विल्सन्स डिजीज, थर्ड वन है हिपेटोमा और फोर्थ वन है obstructive jaundice. Normally alpha fetoprotein जो है वो डायग्नोस्टिक टेस्ट बनता है कंजेनाइटल एनोमली जिसका नाम है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट। एक कंजेनाइटल एनोमली हम पढ़ते हैं न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स, या एक कंजेनाइटल एनोमली होती है एनेंसेफेली। एनेंसेफेली ये बाय बर्थ न्यूबॉर्न बेबी में कंजेनाइटल एनोमली होती है, जन्म से होती है। जो स्पाइनल वर्टिब्री है उनका फ्यूजन नहीं हो पाता न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट में, और एनेंसेफेली में एब्सेंट होता है वोल्ट, है ना, ब्रेन की जो कवरिंग है वो एब्सेंट होती है, तो उसमें अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल बढ़ा हुआ देखने को मिलता है, तो इनका डायग्नोस्टिक टेस्ट है। इसके अलावा अल्फा फीटोप्रोटीन जो होता है वो लीवर कैंसर का डायग्नोस्टिक टेस्ट है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है hepatoma, oma word for cancer, hepato word for liver cell, hepatocytes जिनको बोलते हैं। तो लीवर के कैंसर का जो मार्कर वैल्यू है, डायग्नोस्टिक टेस्ट है, और इसका लेवल बढ़ा हुआ ना हिपेटोमा को इंडिकेट करता है इनके अंदर। Cirrhosis of liver, Wilson disease और ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस जो होता है ये लीवर की प्रॉब्लम है जिसमें बिलीरुबिन जो है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट उनकी वैल्यू बढ़ी हुई देखने को मिलती है। सिरोसिस ऑफ लीवर और विल्सन डिजीज जो होती है इनके अंदर इनडायरेक्ट बिलिरुबिन जिसको अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन कहते हैं उसकी वैल्यू बढ़ी हुई देखने को मिलती है, और ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस के अंदर कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन और डायरेक्ट बिलिरुबिन है ना, जिसको हम कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन भी कहते हैं, और डायरेक्ट बिलिरुबिन इसकी वैल्यू बढ़ी हुई देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा सी, हिपेटोमा। नेक्स्ट है usually from which data is the body mass index BMI जिसको हम कहते हैं उसको कैलकुलेट करने के लिए कौन से डाटा जो है उसको यूज किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है person's weight and height, second option है person's weight alone, third option है person's basal metabolic rate, fourth option है person's height alone. Basal meta body mass index BMI जो होता है उसका फॉर्मूला होता है weight in KG and height in metre square.
वेट जो होता है वो किलोग्राम के अंदर और हाइट जो होती है वो मीटर स्क्वायर के अंदर, height in metre square, weight in KG upon height in metre square. तो वेट और हाइट ये दो वैल्यू चाहिए होती है बीएमआई कैलकुलेट करने के लिए। पहले ऑप्शन में दिया हुआ है पर्सन्स वेट एंड हाइट, अकेले वेट से बीएमआई कैलकुलेट नहीं होगी। बीएमआर की कोई वैल्यू नहीं होती है बीएमआई को कैलकुलेट करने में, और अकेली हाइट से ये कैलकुलेट नहीं होती है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट रहेगा, persons weight in KG and height in metre square. BMI जो होती है वो 19 से कम जो होता है अंडर वेट माना जाता है, 19 टू 25 नॉर्मल होता है, 25 टू 30 ओवर वेट होता है, और अबव 30 जो होता है वो ओबीज कैटेगरी के अंदर आता है इंडिविजुअल। नेक्स्ट है the commonest valvular disease in pregnancy. Pregnancy के समय मोस्ट कॉमन वाल्वुलर डिजीज कौन सी है? ऑप्शन है mitral stenosis, aortic incompetence, aortic stenosis और mitral incompetence. Which is the correct one? Good, कई सारे लोग सही बोल रहे हैं। It's A, that is mitral stenosis. MS, MS is the most commonest valvular disease in the case of pregnancy. Aortic regurgitation और एओर्टिक स्टेनोसिस भी देखने को मिलते हैं, लेकिन मोस्ट कॉमन जो होता है वो मिट्रल स्टेनोसिस होता है। तो ए यहाँ पे करेक्ट रहेगा। डायरेक्ट क्वेश्चन है, प्रेगनेंसी में मिट्रल स्टेनोसिस ज्यादा देखने को मिलता है। नेक्स्ट है the most universally accepted indicator of health status. Universally accepted indicator पूछा है हेल्थ स्टेटस का, हेल्थ कैसा है उसका यूनिवर्सल एक्सेप्टेड इंडिकेटर कौन सा है? First is case fatality, second one is adult mortality rate, third one is the infant mortality rate and fourth one is the crude death rate. ये चार ऑप्शन है, case fatality, adult mortality, infant mortality और crude death rate. Which is the universally accepted health indicator? हम्म, हम्म, काफी लोग ठीक है। IMR is the universally accepted health indicator, that is infant mortality rate. IMR इसको शॉर्ट में लिखते हैं। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो होती है वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड हेल्थ इंडिकेटर है। कैस फैटेलिटी, एडल्ट मोर्टेलिटी और क्रूड डेथ रेट यहाँ पे आंसर नहीं रहेगा, तो C is the correct one. Next है द कॉर्पस ल्यूटियम। जब ग्राफियन फॉलिकल में से ओवा रिलीज होता है, जिसको हम ओवुलेशन कहते हैं, तो ओवा के रिलीज होने के बाद में जो पीछे बचता है उसको कॉर्पस ल्यूटियम कहते हैं। वो कॉर्पस जो लुट चुका है ऐसा हम बोलते हैं, और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ये काम करता है। तो प्रेगनेंसी में वो फंक्शनिंग रहता है अप टू कब तक, है ना, कॉर्पस ल्यूटियम कब तक प्रेगनेंसी में फंक्शनिंग रहता है। तो ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है ओबीजी से, और हम पढ़ते हैं कि ये तब तक फंक्शनिंग रहता है जब तक प्लासेंटा फंक्शन करना शुरू नहीं कर देता और हार्मोन बनाना शुरू नहीं कर देता। तो कॉर्पस ल्यूटियम ओवुलेशन के बाद में वहाँ पे बना हुआ रहता है और तब तक जब तक कि प्लासेंटा नहीं बन जाता, क्योंकि कॉर्पस ल्यूटियम जो होता है वो हार्मोन बनाता है, that is specific hormone that is known as progesterone. हालाँकि बाकी हार्मोन भी बनाता है, लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन की वैल्यू इंपॉर्टेंट है और प्रोजेस्ट्रॉन ही है जो प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करता है। तो ऑप्शन है यहाँ पे six to eight week, four to six week, ten to twelve week, two to four week. इस, इन ऑप्शन में हम पढ़ते हैं कि प्लासेंटा कब बनता है, थर्ड मंथ के अंदर, तीन फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद में, और फर्स्ट ट्राइमेस्टर मतलब तीन महीने कंप्लीट, मतलब बारह वीक कंप्लीट। तो जो ten to twelve week option है ये बिल्कुल सही है। दस से बारह वीक तक कॉर्पस ल्यूटियम रहेगा जब तक प्लासेंटा नहीं बन जाता, और जैसे ही प्लासेंटा बनेगा कॉर्पस ल्यूटियम जो है उसका डीजनरेट हो जाता है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा C, that is ten to twelve week. Next है the best test to assess the prognosis of patient. Patient का प्रोग्नोसिस, what is prognosis? Diagnosis करने के बाद में इंप्रूवमेंट कितना है या इंप्रूवमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये पता करना प्रोग्नोसिस कहलाता है। किसी भी बीमारी का प्रोग्नोसिस जो होता है वो इंपॉर्टेंट रहता है आफ्टर डायग्नोसिस कि इंप्रूवमेंट कितना है, कितना में इंप्रूव होएगा, कब ठीक हो जाएगा, ये प्रोग्नोसिस कहलाता है। तो इसका बेस्ट इंडी टेस्ट क्या है, कैसे हम पता कर सकते हैं कि प्रोग्नोसिस सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ऑप्शन है E S R, that is erythrocyte sedimentation rate, H B that is haemoglobin level, osmotic fragility and packed cell volume. देखिएगा haemoglobin and PCV, packed cell volume जो होते हैं ये तो आरबीसी से संबंधित और ऑक्सीजन कैरी से संबंधित बात होती है, ये कोई प्रोग्नोसिस को नहीं बताते, ये एनीमिया के बारे में बताते हैं। Osmotic fragility is not a prognostic test for any disease. Any inflammatory condition और डिजीज इज क्रॉनिक और एक्यूट और disease going to be shut down और disease going to be worst, ये सब चीजें बताने वाले जो मार्कर है उनमें बहुत सारे मार्कर है, उनमें एक इंपॉर्टेंट मार्कर होता है ईएसआर जो यहाँ ऑप्शन में है। तो इन चार ऑप्शन में जो आंसर जाएगा प्रोग्नोसिस को असेस करने का बेस्ट टेस्ट है वो कौन सा है, ESR. ESR is the best test to assess the prognosis of any individual that is suffer from any acute और क्रॉनिक एलिमेंट। तो A is the correct one. Next, the mother generally feels the active fetal movement first at the end of. Mother को फर्स्ट फीटल मूवमेंट जो फील होता है जनरली नॉर्मली वो कब होता है, उसको क्या कहते हैं, ये भी एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, तो उसको क्विकनिंग कहते हैं, है ना। First fetal movement that is felt by mother is known as quickening. तो क्विकनिंग कब होती है, वन इज सिक्सटीन, सोलह वीक के खत्म होने पे, चौदह वीक के खत्म होने पे, बारह वीक के खत्म होने पे और दस वीक के खत्म होने पे। नॉर्मली क्विकनिंग जो है On and around 18 to twenty week of gestation पे होती है। मैक्सिमम जो टाइम बाद का होता है वो। तो यहाँ पे 10, 12, 14 और 16 में सबसे बड़ा टाइम पीरियड कौन सा है? 16। तो यहाँ पे आंसर क्या जाएगा? 16 वीक ऑफ गेस्टेशन, 16 वीक पे क्विकनिंग जो है एंड होने पे फील करती है, ये हम कह सकते हैं। नॉर्मली ये ट्वेंटी वीक के आसपास होता है। Discharge of lochia occur during, lochia का डिस्चार्ज किस समय होता है? लोकिया जो होता है आफ्टर डिलीवरी, डिलीवरी के बाद में, after delivery of the first, after the cervical dilatation there is delivery of the product of conception that is fetus, and uh, then there is delivery of the uh, placenta that is placental delivery phase, third stage of labor. तो उसके बाद में uh, पर वेजाइनल जो डिस्चार्ज रहता है उसको हम लोकिया कहते हैं। ये फर्स्ट फोर फोर्ट नाइट का डिस्चार्ज कहलाता है ना, फर्स्ट फोर्ट नाइट कहते हैं उसको, फोर्ट नाइट। फोर्ट नाइट मतलब फिफ्टीन डेज का टाइम पीरियड। तो फर्स्ट फोर्ट नाइट जो होता है that is fifteen days में डेज जो है वहाँ से डिस्चार्ज रहता है, जिसको हम लोकिया कहते हैं, जिसमें तीन तरीके का लोकिया होता है, rubra serosa, one is lochia rubra, one is lochia serosa और वन is lochia alba, है ना। रुब्रा, सिरोसा और एल्बा, ये तीन तरीके के लोकिया होते हैं। रुब्रा जो होता है वो पहले चार दिन का होता है, वन टू फोर डेज, और उसका कलर जो होता है वो रेड होता है। सिरोसा जो होता है वो फाइव टू नाइन डेज का लोकिया होता है और उसका कलर जो होता है वो येलो पिंक होता है, है ना, yellow, mild yellow and pinkish colour का होता है, पिंक, और थोड़ा पेल ब्राउनिश टाइप का रहता है। एल्बा जो होता है वो टेन टू फिफ्टीन डेज का होता है और टेन टू फिफ्टीन डेज, और ये पेल वाइट होता है, पेल वाइट है ना, वाइट होता है, इसलिए उसे एल्बा कहते हैं। एल्बा मतलब वाइट, रुब्रा मतलब रेड, सिरोसा मतलब सीरस। तो ये तीन तरीके के लोग क्या होते हैं, पंद्रह दिन का टाइम पीरियड होता है डिलीवरी के बाद का। तो ऑप्शन है मेंस्ट्रुएशन, तो मेंस्ट्रुएशन के समय लोकिया नहीं होता, ये जाहिर सी बात है। प्यूपेरियम, ये जो टाइम पीरियड होता है after delivery, first fourteen days after delivery, जो पहला चौदह बयालीस दिन का फोर्टी टू डेज, और we can say first six week जो टाइम पीरियड होता है डिलीवरी के तुरंत बाद में, उसको प्यूपेरियम कहते हैं। प्रेगनेंसी और लैक्टेशन, लैक्टेशन टाइम पीरियड जो है वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग होता है, उस समय डिस्चार्ज नहीं होता। तो बेसिकली ये प्यूपेरियम के टाइम पीरियड की बात है, हालाँकि उस समय मदर लैक्टेटिंग होती है पर लैक्टेशन का टाइम पीरियड ज़्यादा लंबा खींचता है। प्यूपेरियम जो होता है वो इनिशियल टाइम पीरियड जो है प्यूपेरियम अकाउंट होता है। तो यहाँ पे आंसर प्यूपेरियम जाएगा, ना कि लैक्टेशन। प्यूपेरियम के दौरान लोकिया जो है उसका डिस्चार्ज देखने को मिलता है। ये तीन तरीके के लोकिया है, आपको याद रखना है।
Question is missing. हाँ, the question is the main hormone that is responsible for lactation is. Lactation के लिए रेस्पॉन्सिबल मेन हार्मोन कौन सा है? ऑप्शन है प्रोलैक्टिन, ऑक्सीटोसिन, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन। लैक्टेशन के लिए मेन हार्मोन। नाउ अब यहाँ पे दो संशय है, एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन तो नहीं है, हम सब जानते हैं, ये इनका संबंध लैक्टेशन से नहीं है, लेकिन ऑक्सीटोसिन और प्रोलैक्टिन दोनों का संबंध लैक्टेशन से है। और गलती हम क्या कर जाते हैं कि साहब मिल्क का इजेकुलेशन जो होता है वो ऑक्सीटोसिन कराता है। यस, ऑक्सीटोसिन मिल्क का इजेकुलेशन कराता है, लेकिन इजेकुलेशन नहीं पूछा है। हार्मोन जो लैक्टेशन के लिए जिम्मेदार है, तो लैक्टेशन कब हो सकता है? जब मिल्क का प्रोडक्शन होता है, और प्रोडक्शन ऑक्सीटोसिन नहीं कराता है। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो यहाँ पे ऑक्सीटोसिन आंसर नहीं जाके क्या जाएगा? प्रोलैक्टिन। प्रोलैक्टिन वो है जो मिल्क का सिंथेसिस कराता है, प्रोड्यूस कराता है, मिल्क को बनाता है, और ऑक्सीटोसिन वो है जो मिल्क को रिलीज कराने में मदद करता है, है ना। तो अगर आपको पूछे कि कौन सा मेन हार्मोन है जो लैक्टेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल है, तो जवाब हमेशा क्या रहेगा? प्रोलैक्टिन। और ये एक्टिवेट होता है तब जब बच्चा डिलीवर हो जाता है और एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल फॉल डाउन हो जाता है। पूरी प्रेगनेंसी एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन इसको काम नहीं करने देते हैं, और जैसे ही एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन बच्चे के डिलीवर होने के बाद में जाते हैं, तुरंत प्रोलैक्टिन जो है मिल्क का सिंथेसिस कर देता है। ये एक मेन हार्मोन है जो लैक्टेशन में बहुत ज्यादा मदद करता है। A is the correct one, है ना। फैट जो है वो कितनी फैट जो है वो कितनी एनर्जी वहाँ पे प्रोवाइड करता है? 4 kilo calorie per gram, 6 kilo calorie per gram, 9 kilo calorie per gram और 3 किलो कैलोरी पर ग्राम। तो 1 ग्राम फैट जो होती है वो 9 किलो कैलोरी एनर्जी, सबसे ज़्यादा एनर्जी देने वाला। लास्ट वीडियो में भी हमने एक फैट के बारे में एक क्वेश्चन पूछा था, ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये 9 किलो कैलोरी एनर्जी जो है वो प्रोवाइड करता है फैट। प्रोटीन और carbohydrate, C H O and protein, 4 kilo calorie जो है एनर्जी वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, 4 kilo calorie protein and carbohydrate. A A जो है वो तो प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट के संबंध में, यहाँ आंसर क्या रहेगा? C, that is 9 kilo calorie, क्योंकि हमें किसका पूछा है? फैट का। नेक्स्ट वन है capnography is a measurement of. Capnography जो है वो किसका मेजरमेंट है? कैप्नोग्राफी टेस्ट से हम क्या मेजर करते हैं? H plus ion concentration, CO2 concentration, anion gap और bicarbonate concentration. Very good, very good, बहुत बहुत ज़्यादा लोग जो है यहाँ पे सही है और मैं आपके आंसर की कद्र करता हूँ। You are you all are correct one, that is CO2 concentration. Capnography is a test which use in the measurement of CO2 concentration. CO2 is a gas that is present in blood which can be measured by capnography. B is the correct one. Intubation का सबसे कंफर्मेटिव टेस्ट जो होता है वो कैप्नोग्राफी होता है, है ना, जो कि ऑपरेशन थिएटर्स के अंदर ड्यूरिंग सर्जरी जो है बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है कैप्नोग्राफी, और कंफर्म किया जाता है कि एंडोट्रेकियल इंटूबेशन हो गया है। सबसे रिलायबल टेस्ट माना जाता है कैप्नोग्राफी को। तो B is the correct one.
नेक्स्ट है an irresistible urge to void urine occur when bladder volume increase to, है ना, इररेजिस्टेबल मतलब आप रोक नहीं सकते, इतनी अर्ज होती है यूरिन वॉइड करने की, जब ब्लैडर की वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाता है, कितने से कितना, 600, 1000, 800, 400। बहुत बेसिक मिस्टेक हम करते हैं, हम नॉर्मली हम पढ़ते हैं कि 300 ml से ज़्यादा होने पे हमें अर्ज होती है, लेकिन वो अर्ज इररेजिस्टेबल नहीं है, यहाँ एक वर्ड लगा है इररेजिस्टेबल, तो जितना 300 ml के बाद में हमें अर्ज होती है, लेकिन उसका अगर डबल हो जाए दैट इज 600 ml, तो उसको हम फिर रजिस्ट नहीं कर सके, हमें अवॉइड करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे आंसर जाएगा 600 ml, ना कि 400 ml, बिल्कुल गलती ना करें। 8 और 1000 पे तो होगी होगी, लेकिन ये कितने पे होने पे होने लग जाती है, तो 600 पे होने लग जाती है, 400 पे नहीं होगी, इसको हम रजिस्ट कर सकते हैं, पर 600 होती है हम रजिस्ट नहीं कर सकते, 800 हज़ार में तो बिल्कुल नहीं कर सकते, पर 600 में ही हम नहीं कर सकते। तो A is the correct one. Bladder का वॉल्यूम इतना होते ही हमें ये अर्ज होना शुरू हो जाएगा। Removing 250 ml to 500 ml blood from a peripheral vein, peripheral vein से 250 से 500 ml ब्लड को रिमूव करना क्या कहलाता है? इट्स वेनिपंचर और वेजोडाइलेशन और प्लाज्मा फेरेसिस और phlebotomy. Very good, very good, काफी लोग सही है, इट्स फ्लेबोटोमी। फ्लेबोटोमी मतलब वेन के अंदर ओपनिंग क्रिएट करके वेन से ब्लड को बाहर निकालना। ये ज़्यादातर क्रॉनिक स्मोकर मरीजों में जिनमें पॉलीसाइथीमिया हो जाता है और उनमें थ्रोम्बस बनने की संभावनाएं होती है बहुत ज़्यादा, उनमें ये लाइन ऑफ ट्रीटमेंट हम काम में लेते हैं आरबीसी और वॉल्यूम को कम करने के लिए। वेनिपंचर जो होता है वो वेन को पंचर करना कहलाता है, इसको ये रिमूव करना नहीं होता है। वेजोडाइलेशन ब्लड वेसल का डायलेट होना, ऐसे हम नहीं करते हैं। प्लाज्मा फेरेसिस का मतलब होता है प्लाज्मा को सेपरेट करना, और जितनी भी ऑटो इम्यून डिजीज होती है उसमें ज़्यादा यूज किया जाता है, लाइक माइस्थेनिया ग्रेविस और इस तरह की बीमारियों के अंदर प्लाज्मा फेरेसिस एक गुइलेन-बैरी सिंड्रोम, इनमें एक लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे नहीं रहेगी, यहाँ पे आंसर जाएगा D, that is phlebotomy. Next है unpleasant, unpleasant awareness of one's own heart beat. खुद की हार्ट बीट से जब इंडिविजुअल जो है अवेयर होने लग जाए उसको क्या बोलते हैं? डिस्निया। डिस्निया का मतलब होता है difficulty in breathing. Palpitation is the correct one. Tachycardia का मतलब होता है हार्ट रेट का फास्ट होना और ब्रेडी का मतलब slow. It's fast heart and it's slow heart और इट्स डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग। लेकिन जब इंडिविजुअल अनप्लीजेंटली अवेयर हो जाता है खुद की हार्ट बीट से तो उसको हम क्या बोलते हैं? Palpitation. Palpitation, B is the correct one. Anxiety का एक साइन है पाल्पिटेशन।
नेक्स्ट है children who have undergone splenectomy should receive, वो बच्चा जो स्प्लीनेक्टमी के, के, जिनके हम कर रहे हैं वो रिसीव करे। स्प्लीनेक्टमी ज्यादातर जो है आईटीपी के मैनेजमेंट में काम में ली जाती है। ITP is the idiopathic thrombocytopenic purpura. इतना थ्रोम्बोसाइटोपेनिया होता है और स्टीरॉइड थेरेपी हम देते हैं, उससे भी जब बच्चे में इंप्रूवमेंट नहीं आता है देन हम उसका स्प्लीन को रिमूव करते हैं। हमारे पास में ये ऑप्शन है स्प्लीनेक्टमी। और स्प्लीन स्प्लीन एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन है जो बॉडी में इम्यूनिटी को बनाने में मदद करता है, जो हमारी बॉडी को में इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने में मदद करता है। जब हम स्प्लीन हटा देते हैं तो नॉर्मली कई सारे इन्फेक्शन, अपॉर्चुनिटिक इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाती है, जिसमें सबसे ज़्यादा खतरा जो होता है वो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन का होना होता है, और उसमें भी लंग्स के प्रॉपर मूवमेंट पोस्ट सर्जिकली नहीं होने के कारण निमोनिया डेवलप होना बहुत कॉमन है। इसलिए वो बच्चा जिसमें हम स्प्लीन को रिमूव करेंगे या रिमूव करने जा रहे हैं, उन बच्चों के अंदर हमें जो है स्प्लीन को रिमूव करने से पहले for the prevention of such kind of infection we have to give the vaccines. तो ऑप्शन है यहाँ पे बीसीजी देंगे, हेपेटाइटिस देंगे, न्यूमोकोकल देंगे और येलो फीवर देंगे। तो आंसर है यहाँ पे कि हम उसके न्यूमोनिया को प्रिवेंट करने के लिए न्यूमोकोकल वैक्सीन जो है वो बच्चे को लगाते हैं। तो ये जरूर लगाना होता है स्प्लेनेक्टोमी से पहले, ताकि उस बच्चे में पोस्ट ऑपरेटिवली न्यूमोनिया डेवलप ना हो। तो सी आंसर यहाँ पे करेक्ट रहेगा। तो ये कुछ क्वेश्चन जो है आज के इस वीडियो के अंदर हमने देखे हैं। इसी तरीके के मज़ेदार वीडियो को सुनने के लिए और क्वेश्चन को समझने के लिए जुड़े हुए रहिए मेरे यूट्यूब चैनल से। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर डालें। एग्जाम जो है उसकी फॉर्म जल्दी आने वाले हैं और डेट आपके सामने है और ज्वाइनिंग डेट भी सामने है। पंद्रह को एग्ज़ाम और पच्चीस को रिजल्ट के साथ में ज्वाइनिंग। तो अगर आप इस एक बहुत अच्छे एग्ज़ाम में खुद का सिलेक्शन निकालना चाहते हैं तो कंटिन्यू स्टडी को करें और बहुत सारी चीज़ें जो है हम आगे भी लेने लेके आने वाले हैं। तो इस लॉकडाउन पीरियड में अपनी स्टडी को इसी तरीके से मज़ेदार बनाए रखें और एक काम, एक मेहरबानी ज़रूर करें, इस चैनल और इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी आज ही उठाए, क्योंकि आप जितने लोगों तक इसको पहुंचाएंगे उतने लोगों का इनडायरेक्टली हम जो है भला करने वाले हैं, ताकि किसी एक घर का चिराग भी अगर अपनी वजह से जलता है तो मैं आ, कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा सुकून की फीलिंग होती है। करके देखिएगा, अच्छा लगता है। धन्यवाद।